उचाले की नई आशा, चलो कछ नया करे, लाइब को और भैतरिन बनाए, दोस्तो हमारी आदत ही हमें सफलता देती है, हमें ऐसी आदत टेवलप करनी पड़ेगी, जिससे हम अपने लाइब को और भैतरिन बना सकते हैं, हम दिन की सुर्वा जल्दी करें तो हम सुबह में जल्दी उठें और एक कदम आगे बढ़ाए, अब सुबह में जल्दी उठना क्यों है, क्या इससे हम बहतर बन जाएंगे, क्या हम सफल बन जाएंगे, एक दिन, दो दिन, हफ्तों से कुछ नहीं होगा, हमें लगातार अपने आपको जल्दी उठाना पड़ेगा, तब कहें हमें जल्दी उठने की आदत पड़ेगी, सुबह में जल्दी इसलिए उठना है, पूरे दिन हम अपने काम में इतने व्यस्त रहते हैं, कि हमें अपने आपके लिए टाइम ही नहीं में तो दोस्तों हमें अपने आपके लिए टाइम निकालना होगा, अपने लिए टाइम निकालना होगा, इसलिए हमें सुबह जल्दी उठना है, अपने आप में काम करना ह अपने आपको अपडेट करना है इसलिए हमें सुबह जल्दी उठना पड़ेगा अपनी बोड़ी को फुर्ती नी बनानी पड़ेगी इसलिए एक्सेसाइज करनी पड़ेगी एक्सेसाइज के लिए हमें जल्दी उठना पड़ेगा अपने विचारों को कंट्रोल करना पड़ेगा हमारे मानसिक विचारों इतने ज़्यादा होते हैं कि हमें इसे कंट्रोल करने में वक्त लगता है टाइम लगता है लगातार उस पर काम करेंगे तभी हम इस विचारों को हम कंट्रोल कर पाएंगे इसलिए हमें अपने विच्चारों को कंट्रोल करने के लिए जल्दी उठना पड़ेगा हमारे अंदर नए विच्चार डालने पड़ेगे उसके लिए हमें लगातार काम करना पड़ेगा हमें बुक पढ़ने पड़ेगी और बुक पढ़ने के लिए हमें टाइम निकालना पड़ेगा और इसलिए हमें जल्दी उठना पड़ेगा सुबह में जल्दी उठना के तो हम अपने विचारों को बतल पाएंगे बुक पढ़ पाएंगे और अपने विचारों को अपडेट कर पाएंगे इसलिए हमें जल्दी उठना पड़ेगा सुबह हमें जल्दी उठना है एक घंटा हमारे लिए काम करना है अपने आप के लिए, अपनी बोड़ी के लिए, अपने विचारों के लिए अपने अंदर नए विचारों का अपडेट करने के लिए हमें सुपर जल्दी उटना ही पड़ेगा तभी हम अपनी लाइब को और बहतरिन और बहतरिन और बहतरिन बना पाएंगे तो दोस्तो हमें जल्दी इसलिए उटना है हमारे लिए उटना है तो दोस्तो हम एक कदम और आगे बढ़ाएं चलो कुछ नया करें और अपनी लाइप को और बहतरिन बनाएं दोस्तों मेरे चैनल को लाइप करें सस्क्राइब करें और सेर किजिए और हम फिर मिलते हैं थेंक यू तो चलो उजाले की नई आशा में नया एक कदम और बढ़ाते हैं